हैलो गुट मॉनिंग और आज का मेरा व्लॉग जो है न थोड़ा सा बिजी बिजी वाला ही है क्योंकि आज आरना का रिजल्ट है और युवान का जो है न इंजक्शन भी लगना है आज लग जाए सारे घर के काम हो चुके हैं बस सुबा युवान थोड़ा सा लेट उटता है न नहीं युवान थोड़ा सा लेट नहीं उटता वो उट तो जल दे जाता है मतलब आरना थोड़ा सा लेट उटने लग गई रहा तो मैंने जो बैड ठीक नहीं किया था तो मैं अ सब कर लिया है और अभी हम निकल रहे हैं बाले आरना के स्कूल जाएंगे लगना है प्लस आरना का जी रिजल्ट भी है और पीटियम भी है मैं मैं सब्सक्राइब जाएंगे बाले आरना के स्कूल पहुंचके थे और हमसे पहले दो पेरेंट्स आरना के स्कूल पहुंचके थे और थे तो वो अभी मैं से बात कर रहे हैं उसके बाद फिर हमारी हमारा नमबर आएगा तो पीछे जो है ना आरना की टीचर बैठी हुई है तो आरना का रिजल्ट लेगा सिधा हम निकल गए थे हॉस्पिटल के लिए जहां पर युवान का इंजक्शन लगता है तो वहां जो था ना वो भी लगा नहीं मैं दूसरी बार आयो इससे पहले भी आया थी तो मना कर दिया तब भी इंजक्शन नहीं आया था तो वहां की जो डॉक्टर नों ने बोला कि यह वाला इंजक्शन यहां नहीं लगया क्योंकि नहीं आ रहा है आप इस वाले इंजक्शन को ब यह है आरणा का रिजल्ट बहुत अच्छा है कल था रिजल्ट और हम उसका रिजल्ट लेने गए उसके बाद फिर यूवान का इंजक्शन के लिए गए ना तो क्या था कि इसका इंजक्शन नहीं लगा और जो रहा दिखा दें कौन सा वाला रहा गया कि फिर आप सब मुझस तब मैंने लगवाया था और फरवरी में लगवाया था तो यह तो लग चुके हैं इसके इंजक्शन यह वाला यह दो लगए बट यह रहा गया है यह नहीं लगा और इसके लिए भी मैं कल गई थी दो वार में होकर आई कल भी गई थी तो उन्होंने बोला कि इस जो महीने का हो जाएगा ना तब लगेगा यह गॉर्मेंट वाले हॉस्पिटर में तो बाकी जहने वह लग चुकी है यह इसका जब जनम हुआ था इसका तब लगा था उसके बास भी मैंने गॉर्मेंट से लगवाना शूरू किया तो काफी अच्छा है हॉस्पिटर वो अब जाएंगे पाहर से लगवाएंगे असे का हम परो देखेंगे का लगवाते और कल आड़ना का रिजर्ट आच पाफ हो कि है उसके जो सारे जो पेपर हुए थे कि अग्जाम जो ऐता इसके पेपर भी मह लेकर आगी वन अंब भुला कि मुझे मिल जाएंगे सारे पेपर क्य कि उनका फिर तो कोई काम तो होता नहीं है अपने पास बखले कि याद रहते हैं कि फर्स्ट आरना का स्कूर और ये इसका सेकेंड ट्रम इंग्लिश में और मैथ में तो ए प्लस है इसका मैं आपको पाली बताया थे ना कि हिंदी में ये थोड़ी है थोड़ी सी बहुत प्रक अब जाएगी अब जाएगी इसकूल यू किच में उसमें जाएगी अप जाएगी थर्ड अप्राल से तो उसके बाद फीर मंडे है शायर उसको दो दो दीन जाएगी उसका पी चुट्टी आ रही है गुड़ साइड है उससे पहले भी कुछ हो और पीर लगा तर चार पां कें तो किल थे जारी करने करे कांम कर ले चार चुका है मेरा और अज उम्स के आत है बहुत बहुत जादा मस्ति करिया है रहत लह थो में भी नियते हो जाएक है खून 역시 आपकि को इसंगा पजी आनि ये ने लगार प हम भी नियार से अन्हां खने वह बना रहे हो कुल्चे मैं बना रहे हूं मटटर कुल्चे बहार से लेकर आएंगे मिलेंगे थोड़ दिर में मुझे आज आइब्रो बनाने जाना है आइब्रो आ गई बहुत पस गलती से बोल दो बाहर जाने के लिए इसको यह लगता है मैं भी चलूगी ममा ले एक लेगी आजो चलो भी मैस को लेज दी हूं ठीकिख थो यह बस गोद में आजयता है तो ऐसे रहता है शान्ति शान्ति इसके आइब्रो मिली हुए इन जो इंडेस के आइब्रो आरना के भी थी अब आरना के भी है पर इसकी ज्यादा लगती है है ना बेटा सबको हाई पूल दू हाई है पूल दू हाई हाई कल यह बच गई इन जाके में तो युवान को कपड़े चेंज करने की बात न यह सू गया और दुपार में वैसे सोता नहीं है पर इसकी जो नहीं दना बहुत ही ज़्यादा कच्छी हो चुकी है दो गहंटे भी मुस्किल से नहीं सोता है जैसी ही आवाज आती है वैसे ही यह उठ जाता है उसके बाद यह सोता ही नहीं है और सीधा फिर मैं उसको सो लाते हो रात को तो अच्छे से सो जाता है और मेरे पास कॉमेंट भी आते हैं कि दिदे मेरा बेबी रात को नहीं सोता है तो हो सकता है क बेबी का पेट जो है न, वो खाली हो, उसकी वज़े से शायद बेबी बार-बार उठता रहता होगा, हाँ न, तो बेबी का एक बार अच्छे से पेट भढ़ जा रहा, तो वो सोते रहते हैं, बीच-बीच में उठ जाते हैं, कभी-कभी, जैसे भूख लगती है, तब उठ तो यूवान भी बीच-बीच में उठता है, दो बार उठता है वो, अच्छा शाम के टाइम है, तो मैं अभी आरना को भूख लगी थी, और मुझे भी थोड़े सी भूख लग गी थी, तो मैगी बनाई हैं, और मैं इससे पहले गई थी, यूवान को सुलाने के बाद मैं अपनी फ्रेंड के साथ गई थी, तो बस वहाँ से आ गई हूँ, और वहाँ से आते ही, जो था ना, मैं शाम के काम खतम किये, और यह है यूवान का प्ले टाइम, लब यह इस टाइम पर यह खेलता है, उसके साथ हम सब भी खेलते हैं, और यह वाला टाइम भी, इसका टैम टैमी टैम भी होता है, टैमी टैम के लिए मैं आपको बताये भी था कि कभी भी मैं यह नहीं करती हूँ, जब मुझे लगता है कि हाँवी ठीक है, अब खेलने के मोड में है, तब मैं इसका टैमी टाइम करवा देती हूँ, और ऐसानहे की काफी देर इसे साथ हम ऐसी एंज्जॉई करते रहते हैं हना और खाना माना घाने के बाद सीधा फिर मैं आ आगे थी युवान को मालिश करने के लिए क्योंकि आग सुब़ना मालिश करती हो तो मैं रात में पर्डेति है अब तो वैसे वैदर भी ठीक है तो मैं सोच रहे हो कि सुबह शाम दोनों टाइम कर देती हूँ तो अभी वैसे मैंने कपड़े पूरे नहीं होता रहे है इसके पहले मैं पैर से स्टाट करती हूँ और पैरों की जो है ना मालिष तो मैं रोजी करती हूँ जब भी टाइम मिलता है तभी मैं कर रहते हैं क्या होता है ना बच्चे बहुत ज़्यादा पैर ज़्यादा चलाते हैं तो क्या होता है ना कि ऐसे लगता है कि पैरों में दर्दना हो जाए और ठीक रहता है मतलब मालिष करके तो पैरो कि तो मैं जब भी लगता है कि हाँ मैं भी कर देती हूँ जब भी मुझे free time लगता है तो अभी इसकी मालेश हो रही है खाना बगरा जो है हमने खा लिया है उसके बाद बस baby cake अपड़े change करके इसको सुलाने के लिए जाओंगी आज मैंने ज़्यादा कुछ share नहीं किया क्योंकि बीजी बीजी थी आज मैं पूरे दिन इस बचे से तो और बस मैं अभी vlog का भी एड़ करती हूँ ठीक है और जल्दी मिलेंगे next video में तब तक के लिए bye bye take care good night और ये ना बहुत ज़्यादा शैतान भी हो चुका है आपको बताओ बहुत ज़्यादा मालिस करते वक्त भी नहीं रोता है और मेरे पास ये comment आए ता कि दी बेभी जब नहाता है तो ब्लुकुल भी नहीं रोता है मेरे मेरा जो बेभी यो बहुत रोता है कोई-बच्ची होते है। जो नहाने से रोते हैं। जीसे आरना अभी तक रोती है नहाने से वो स्टाडिस लेफिए. आभी तक नहाने पए रोती है। वो खासकर scat तब जब बाल धोल जाते हैं। चलिए वीडिव का भी अंद करते हैं। बबाई!